मेरट के आसपास के गाउं के जंगलों में इन दिनों तेंदूई ने अपना आतंक मचा रखा है जिसको खेतों में काम करने वाले कई गाउं के किसानों ने अपनी आखों से पेड से चड़ता और उतरता देखा है जिसकी सूचना किसानों ने वन विभाग की अधिकारी को दी तो वन विभाग की अधिकारी मौके पर पहुचे पहले तो वन विभाग की अधिकारी किसानों की बात मान नहीं रहे थे और किसानों को समझा रहे थे तैंदुआ ऐसे जंगलों में नहीं आता है लेकिन जब बदला कैतवाडा की एक प्रत्यक्ष दर्शी एक किसान ने तैंदुए के पदचिन छापे दिखाए तो वन विभाग के अधिकारी पैरों के निशान देखते हुए जाच की और इस चीज को स्विकार कर गए की तैंदुए का जोड़ा जंगल में घूम रहा है लेकिन वन विभाग की टीम ने किसानों को टेक्निकल काम बताते हुए वहां किसानों को उनके हाल पर छोड़ दिया जिसके चलते हैं वहां की किसान वन विभाग की टीम से खफा दिखे और कहने लगे यदि कोई जंगल में किसान पर या अन्ने किसी पर हमलाया उसकी जान ले लेती तो उसका जिम्मेदार बन विभाक के अधिकारी होंगे। नजर हर खबर पर